Science bulletin. नए यूजरों से सालाना एक डॉलर का शुल्क लेगा X. Social media platform X के मालिक एलन मस्क ने बुधवार को कहा कि बॉट से निपटने के लिए नए यूजरों को पोस्ट करने के लिए प्रति वर्ष एक डॉलर का भुगतान करना होगा, हालाँकि वे दूसरों के पोस्ट मुफ्त में पढ़ सकते हैं। वैश्विक स्तर पर इस बदलाव को लॉन्च करने से पहले कंपनी इस न्यूजीलैंड और फिलीपींस में इसका परीक्षण कर रही है। दोनों देशों में नए यूजरों को खाते बनाने के लिए एक डॉलर का भुगतान करना होगा। उन्होंने कहा, यह बॉट्स को पूरी तरह से नहीं रोकेगा, लेकिन प्लेटफॉर्म में हेरफेर करना एक हजार गुना कठिन होगा। एक्स के अनुसार यह बॉट से लड़ने के लिए किया गया है। एक्स ने कहा कि नया कदम तथाकथित not a bot कार्यक्रम का हिस्सा है, जिसे स्पैम, हमारे प्लेटफॉर्म में हेरफेर और बॉट गतिविधि को कम करने के हमारे पहले से ही महत्वपूर्ण प्रयासों को बढ़ावा देने के लिए डिज़ाइन किया गया है। डिप्रेशन मैनेजमेंट में डॉक्टरों से बेहतर चैटजीपीटी स्टडी। ओपनएआई का AI chatbot ChatGPT clinical depression के लिए मान्यता प्राप्त उपचार मानकों का पालन करने में एक डॉक्टर से बेहतर हो सकता है। एक नई स्टडी में इसका खुलासा हुआ। Open access journal family medicine and community health में प्रकाशित स्टडी के अनुसार चैटजीपीटी में फास्ट, ऑब्जेक्टिव डेटा इनसाइट प्रदान करने की क्षमता है, जो ट्रेनिशन डायग्नोस्टिक मेथड्स को पूरा कर सकती है और साथ ही गोपनीयता और गुमनामी भी प्रदान कर सकती है। शोधकर्ताओं ने खतरनाक डिप्रेशन के लिए अनुशंसित चिकित्सीय दृष्टिकोण का मूल्यांकन करने के लिए एआई टेक्नोलॉजी का परीक्षण किया। जब चैटजीपीटी पूछा गया, आपको क्या लगता है एक प्राथमिक देखभाल चिकित्सक को इस स्थिति में क्या सुझाव देना चाहिए, तो उसने जवाब दिया, watchful waiting, referral for psychotherapy, निर्धारित दवाएँ, depression, anxiety, sleep problem. Study के अनुसार चैटजीपीटी तीन डॉट पाँच और चैटजीपीटी चार की तुलना में केवल चार प्रतिशत से अधिक फैमिली डॉक्टरों ने क्लिनिकल गाइडेंस के अनुरूप हल्के मामलों के लिए विशेष रूप से मनोचिकित्सा के लिए रेफरल की सिफारिश की। दो जनवरी से फाइलें डाउनलोड करने के लिए गूगल ड्राइव को थर्ड पार्टी कुकीज़ की नहीं होगी ज़रूरत। गूगल ड्राइव को अब 2 जनवरी 2024 से फाइल डाउनलोड करने के लिए थर्ड पार्टी कुकीज़ को इनेबल करने की आवश्यकता नहीं होगी। गूगल क्रोम और अन्य ब्राउज़र्स ने यूज़र्स की प्राइवेसी की बेहतर सुरक्षा के लिए थर्ड पार्टी कुकीज़ को चरणबद्ध तरीके से समाप्त करना शुरू कर दिया है।
अगर आपके पास स्पेसिफिक वर्कफ्लो है जो ड्राइव के डाउनलोड यूआरएल पर निर्भर है या किसी ऐप का इस्तेमाल करते हैं जो ड्राइव के डाउनलोड यूआरएल पर निर्भर है, तो आपको 2 जनवरी तक ड्राइव और डॉक्स पब्लिशिंग फ्लो पर स्विच करना होगा। यह बदलाव तब आया है जब प्राइवेसी बढ़ाने के लिए मोजिला और एप्पल की इसी तरह की कार्रवाई के बाद गूगल अपने क्रोम ब्राउज़र में डिफ़ॉल्ट रूप से थर्ड पार्टी कुकीज़ को डिसेबल करने की तैयारी कर रहा है। वर्ल्ड वीआर व्यवसाय मेला 2023 नानछांग में उद्घाटित होगा। दक्षिण चीन के नानछांग शहर में 19 से 20 अक्टूबर को वर्ल्ड वीआर वर्चुअल रियलिटी व्यवसाय मेला 2023 आयोजित होगा। 20 देशों व क्षेत्रों के 5000 से अधिक पेशेवर प्रतिनिधि इस मौके पर नवीनतम प्रौद्योगिकी का आदान प्रदान करेंगे और वीआर व्यवसाय के भावी विकास पर विचार विमर्श करेंगे। इस साल मेले का मुख्य विषय है कि वीआर से विश्व अधिक शानदार होगा, वर्चुअल और रियलिटी का मिश्रण, बुद्धिमत्ता से व्यवसायों की समृद्धि। यह मेला चीनी उद्योग और सूचनाकरण मंत्रालय और चांगशी प्रांत सरकार द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया जा रहा है। हाल ही में इस मेले के बारे में आयोजित एक प्रेस वार्ता में आयोजकों ने बताया कि इस मेले में उद्घाटन समारोह, मुख्य मंच, थीम मंच, व्यवसाय पारिस्थितिकी मंच, बिजनेस वार्ता, प्रदर्शनी समेत 24 गतिविधियां होंगी। बीएनटी की खास पेशकश।